तो बच्चों इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के chapter number 12 surface areas and volumes का एग्जाम्पल नंबर 3। तो एग्जाम्पल नंबर 3 की फिगर भी हमें दे रखी है और इसका मॉडल भी मैं आपको दिखाऊंगा। पहले हम पढ़ लेते हैं इसके अंदर कि हमें दिया क्या है। तो पहले क्वेश्चन में हमें बताया है a wooden toy rocket is in the shape of cone mounted on a cylinder. एक लकड़ी का कोई खिलौना है जिसमें एक रॉकेट बनाया गया है और वो रॉकेट जो है कोन को रखा गया है किसके ऊपर, एक सिलेंडर के ऊपर। जैसे यहाँ पर ये दिखा रखा है, ये क्या है, एक ये सिलेंडर दे रखा है और इस सिलेंडर के ऊपर ये क्या रखा हुआ है, एक cone. The height of the entire rocket is 26 centimetre. इसके अंदर हमें बताया है कि यहाँ से लेकर इसके टिप से लेकर और बिल्कुल बेस तक ये वाली जो हाइट है, ये हाइट कितनी दे रखी है, 26 सेंटीमीटर। उसके बाद आगे क्या दिया है, while the height of the conical part is 6 centimetre. यहां से यहां तक ये जो कोन वाली जो शेप है इसकी हाइट कितनी है, मान लीजिए जैसे यहाँ पर ये सेंटर है तो यहां से लेकर और यहां तक की जो हाइट है वो कितनी दे रखी है, 6 centimetre. The base of the conical portion has a diameter of 5 centimetre. ये जो कोन है इस कोन का डायमीटर कितना दे रखा है हमें, 5। While the base diameter of the cylindrical portion is 3 centimetre. और जो आपका सिलेंडर वाला पार्ट है उसकी डायमीटर कितनी दे रखी है, उसकी डायमीटर है टोटल यहां से यहां तक 3। ठीक है, तो दोनों से ही हम रेडियस निकाल सकते हैं। If the conical portion is to be painted orange, जो कोनिकल पोर्शन है उसको कैसा पेंट करना हमें, ऑरेंज कलर का, and the cylindrical portion yellow, और जो सिलेंडर वाला पोर्शन है उसको येलो हमें कलर करना है। Find the area of the rocket painted with each of these colours. तो हमें बताना है कि बताइए जो हमने ऑरेंज कलर का पेंट किया है वो कितने एरिया पर किया है और जो हमने येलो कलर का पेंट किया है वो कितने पर किया है। तो सबसे पहले तो देखो जो सिलेंडर वाला पार्ट है, तो सिलेंडर के कहां कहां पर पेंट किया है, तो जब ये रॉकेट बनाया गया होगा तो सिलेंडर की कर्व्ड सरफेस पर पेंट किया गया होगा और नीचे ऊपर से ये कैसा होगा, ऊपर से ये खोखला होगा। ठीक है, ऊपर से मतलब ये बंद नहीं है क्योंकि ऊपर से ये किससे लगेगा, ऊपर से ये यहाँ पर इससे लग जाएगा, ऐसे करके ये ज्वाइन हो जाएगा ऐसे। और इसको आप मान लो कि ये क्या है, ये है आपका बेस ऑफ द कोन। तो यहाँ पर हमें एक चीज पता है कि सिलेंडर की हमें क्या-क्या चीज निकालनी है। सिलेंडर का एक तो हमें कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है, ठीक है, और एक ये नीचे से भी ये बंद है तो नीचे से भी हम क्या निकालेंगे इसका पाई आर स्क्वायर से सर्कुलर बेस का एरिया। अब बात आती है कि जब इसको ऐसे करके यहाँ पर बंद कर दिया तो देखो यहाँ पर जब ये इससे जुड़ा हुआ होगा तो यहाँ ऊपर की तरफ तो आप पेंट नहीं कर पाओगे। ऐसे करके अगर इसको रख दूं मैं ऐसे, तो यहाँ पर ऊपर तो पेंट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर पेंट कैसे करोगे? तो यहाँ पर ऑरेंज ऑरेंज वाला जो हिस्सा है, ये किसका हिस्सा है? ये है आपके कोन का हिस्सा। तो कोन में आप कहाँ कहाँ पर पेंट कर सकते हो? एक तो देखो कोन की जो कर्व्ड सरफेस है उस पर पेंट कर सकते हो, और जब ये कोन का बेस इसके यहाँ पर ज्वाइन हो जाएगा, जब इसको ऐसे करके ज्वाइन कर दिया गया, तो यहाँ पर हम किस किस जगह पर पेंट कर सकते हैं? अब एक तो हम कोन की कर्व्ड सरफेस पर कर सकते हैं, ठीक है, और जो इसका बेस जो दे रखा है उस बेस के बस उस एरिया पर हम पेंट कर सकते हैं जो हमें दिखाई दे रहा होगा। इतने एरिया पर हम पेंट नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये वाला जो एरिया होगा इसके ऊपर क्या लग जाएगा, यहाँ पर आकर कोन लग जाएगा। ठीक है, समझ पा रहे हो ना इस चीज को? ये ऐसे करके यहाँ पर लगा और इसमें ऐसे करके आके सिलेंडर जुड़ गया। ठीक है, तो सिलेंडर वाला जो एरिया होगा, यहाँ वाला जो एरिया है वो तो इससे चिपक गया होगा, उस पर हम पेंट नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो अब हमें क्या क्या करना है, कोन का कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है, उसमें प्लस करेंगे हम इसके बेस का एरिया, ठीक है, कोन के का, और उसमें से हम ये वाला हिस्सा माइनस कर देंगे जो कि इसका एरिया होगा, मतलब कि पाई आर स्क्वायर। वो क्या कर देंगे माइनस, क्योंकि ये इससे क्या है, चिपका हुआ है। और सिलेंडर का क्या क्या निकालेंगे, कर्व्ड सरफेस एरिया और नीचे से जहां से इसको बंद किया गया है वो। ठीक है, इतनी चीज समझ गए। अब आगे हम देखते हैं हमें क्या क्या चीज गिवन है और क्या क्या चीजें हमें निकालनी है। तो पहले हम सिलेंडर वाला पार्ट देख लेते हैं। सिलेंडर का हमें क्या क्या चाहिए। अगर हम निकालते हैं area to be painted yellow, पहले येलो का निकाल लेते हैं, फिर मैं आपको ऑरेंज का बताऊंगा। तो पहले हम निकालते हैं area to be painted yellow, उसके लिए मुझे जो सिलेंडर है उस सिलेंडर की हाइट चाहिए। तो हाइट ऑफ सिलेंडर क्या होगी, पहले हम निकालते हैं हाइट ऑफ सिलेंडर। तो सिलेंडर की हाइट होती है, एच से डिनोट कर लेते हैं इसको, और वो कितनी हो जाएगी, यहां से यहां तक टोटल कितनी दे रखी है, 26, 26 में से यहां से यहां तक का माइनस कर दो 6, तो ये वाला हिस्सा कितना बचेगा यहां से यहां तक, ये बचेगा 26 माइनस 6 20 सेंटीमीटर। मतलब यहां से लेकर और यहां तक की हाइट, ये सिलेंडर वाला जो पोर्शन है इसकी हाइट कितनी आ गई, 20 सेंटीमीटर। हाइट ऑफ सिलेंडर को चलो हम कैपिटल एच से डिनोट कर देते हैं। ठीक है, अब उसके बाद हमें इस ये जो सिलेंडर वाला पोर्शन है, इस सिलेंडर वाले पोर्शन की हमें और क्या चाहिए, हमें रेडियस चाहिए। तो देखो यहाँ पर हमें सिलेंड्रिकल पोर्शन जो है उसकी हमें यहाँ पर बताई थी diameter, the base diameter of the cylindrical portion is 3 centimetre. तो जब ये पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक 3 है तो इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, रेडियस हो जाएगी यहाँ से यहाँ तक 1.5 तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं radius of cylinder. Radius of cylinder क्या हो जाएगी, जो हमें डायमीटर दे रखी है उसकी आधी, मतलब कि थ्री अपॉइंट टू लिख लो या फिर वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। सिलेंडर की हमें सब चीज पता चल गई। अब हमें निकालना है कि हमें कितनी जगह पर कैसा कलर करना है। हमें करना है येलो रंग। तो यहाँ पर अब आप निकालोगे area of the rocket to be painted yellow. Yellow colour का पेंट हमें कहां कहां पर करना है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि एक तो हमें करना है इसकी कर्व्ड सरफेस पर, तो एक तो हम निकालेंगे यहां पर curved surface area of cylinder, ठीक है, और इसी में ही हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे area of the base of cylinder, मतलब जो नीचे वाला जो हिस्सा है। ऊपर से मैंने बताया कि ऊपर से तो यहाँ पर ये आपका किस में जाके लग जाएगा, ये लग जाएगा कोन का जो बेस है उसमें ऐसे, तो वहां पर तो आप पेंट नहीं कर पाओगे, तो आपको बस कहां पर पेंट करना है, नीचे की तरफ। तो वहां पर आप लिखोगे अब, और क्या निकालना है हमें इसमें, area of the base of cylinder, ठीक है। तो curved surface area of cylinder क्या होता है वो तो हम पढ़ के आ चुके हैं इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में, मैंने आपको बताया था। तो उसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच। यहाँ पर रेडियस ऑफ सिलेंडर को हमने कैपिटल आर मान लिया है और जो हाइट ऑफ सिलेंडर है उसको कैपिटल एच मान लिया है। और सिलेंडर का जो बेस है वो सर्कुलर होता है, तो वहां पर क्या आ जाएगा, पाई आर स्क्वायर। दोनों में से क्या चीज कॉमन आ सकती है, दोनों में से पाई और आर को हम ले सकते हैं कॉमन। तो हमने पाई कॉमन ले लिया, आर कॉमन ले लिया। यहां पर क्या बचेगा, टू, और यहां पर बचेगा एच प्लस, यहां पर पाई कॉमन आ चुका है, एक आर कॉमन आ चुका है, तो बचेगा क्या, बस एक आर बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पर वैल्यू पुट कर दो तो हमें येलो कलर के बारे में पता चल जाएगा। पाई की वैल्यू कितनी लेनी है, क्वेश्चन में इसने बताई है, वो लेनी है थ्री पॉइंट वन फोर। आर की जगह पर क्या ले लेते हैं, आर की जगह पर है वन पॉइंट फाइव, तो ये आ गया वन पॉइंट फाइव। अब जो आपका ब्रैकेट है उसके अंदर क्या है, टू इंटू एच, एच कितनी दे रखी है हमें, ट्वेंटी, और रेडियस कितनी है, रेडियस है वन पॉइंट फाइव या फिर थ्री अपॉइंट टू भी लिख सकते हो। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर थ्री पॉइंट वन फोर की फिफ्टीन में मल्टीप्लाई कर लो या वन पॉइंट फाइव में कर लो, फिर बाद में पॉइंट पॉइंट तो बाद में लगा लेते हैं, हम मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं थ्री वन फोर की फिफ्टीन में, तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी का जीरो कैरी सिक्स, फिर फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन और सिक्स कितने हो गए, ट्वेंटी वन का वन कैरी टू, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और टू कितने हो गए, फोर्टी सेवन। अब एक से पहले पॉइंट इसमें था, दो से पहले इसमें था, तो हमारे आंसर में कितने से पहले पॉइंट आएगा, तीन से पहले, दो और एक कितने हो गए, तीन। तो ये आ गया यहाँ पर four point seven one zero या फोर पॉइंट सेवन वन लिख लो, बाद की जीरो से तो कोई मतलब ही नहीं है। अब इसकी मल्टीप्लाई ट्वेंटी की टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टी, और फोर्टी में जब वन, वन पॉइंट फाइव प्लस करोगे तो ये आ जाएगा फोर्टी वन पॉइंट फाइव। और अब इन दोनों की हम क्या कर लेते हैं, मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई तो आप कर ही लोगे, मल्टीप्लाई करके कितना आता है, मैं मल्टीप्लाई करके लिखे देता हूं। तो मल्टीप्लाई करके आया one nine five point four six five centimetre square. ये वो एरिया है जो कि हमें कैसा कलर करना है, येलो। अब बात आती है कि अब हमें कौन से बचा, अब हमें बचा कोनिकल जो पोर्शन है जिस पर हमें ऑरेंज कलर करना है, वो वाला कलर कहाँ कहाँ पर करेंगे। तो देखो ये अगर आपके पास कोन है तो इसकी कर्व्ड सरफेस पर करना पड़ेगा। कर्व्ड सरफेस का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर एल। अब एल हमारे पास है नहीं तो पहले तो एल निकालेंगे, और जब ये इसके साथ ऐसे करके जुड़ जाएगा तो जुड़ने के बाद जो इसका बेस होगा, बेस पर आप कहाँ कहाँ पर पेंट कर सकते हो, पूरे के पूरे बेस पर तो कर नहीं पाएंगे। ये वो एरिया है, चाहे तो इसे काट के निकाल देना, ये वो एरिया है जो कि किससे जुड़ा हुआ था, सिलेंडर से ऐसे करके जुड़ा हुआ था, तो इस पर तो हम पेंट नहीं कर पाएंगे। तो हमें इतना एरिया क्या करना पड़ेगा, माइनस, मतलब कि हमें जो को उसका सिलेंडर का जो टॉप का एरिया है वो क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। समझ गए ना। तो अब आगे हम देखते हैं ऑरेंज कलर के बारे में। तो देखो अब हम क्या काम करते हैं, अब हम पहले कोन के बारे में देखते हैं क्या क्या हमें दे रखा है। एक तो हमें कोन का क्या दे रखा है, हाइट। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं हमें क्या पता है, height of the conical part. Height of conical part कितनी दे रखी है, यहां पर देखो ये दे रखी है हमें सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद हमें रेडियस भी पता कर सकते हैं हम, ये जो कोनिकल पार्ट है इसका हमें क्या दे रखा है, डायमीटर दे रखा है ना। तो ये वाला डायमीटर देखो यहाँ पर भी बताया गया है, ये जो मैंने यहाँ पर आपको दिखाया ना ये वाला, तो ये यही चीज तो है। यहाँ पर ये जो दे रखा है हमें अंदर का जिसपे मैंने कोई कलर नहीं किया, तो ये कौन सा है, ये वो है जो कि आपका किस में लग जाएगा, आपके सिलेंडर में लग जाएगा। तो इसकी डायमीटर हमें थ्री दे रखी थी सिलेंडर की, और जो आपका पूरा ये जो बड़ा वाला दे रखा है ये किसका है, ये है आपके कोन का, ठीक है। तो इसका मतलब हमें कोन की क्या पता है, डायमीटर, तो वहां से हम क्या निकाल सकते हैं, उसकी रेडियस। तो अब हम यहां पर निकालते हैं रेडियस of the cone, radius of the conical part, और वो कितनी होगी, वो हो जाएगी जो हमारा डायमीटर दे रखा है उसकी आधी, मतलब 5 की आधी, फाइव अपॉइंट टू लिखो या फिर 2.5 लिखो, ठीक है। अब इसको हम मान लेते हैं कि ये जो है ये हमारा स्मॉल एच है और इसको मान लेते हैं हम अपना ये स्मॉल आर है। कैसे मान सकते हो, आर डैश वगैरह करके मान लो, या कैपिटल कोई सा मान लो, स्मॉल कोई सा मान लो, कोई दिक्कत नहीं है उससे। अब हमारे पास जब हम निकालेंगे इसका कर्व्ड सरफेस एरिया, तो कर्व्ड सरफेस एरिया में हमें किसकी कमी पड़ रही है, एल की। तो हम तो जानते हैं कि एल स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, R square plus H square. तो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। आर की जगह पर कितना रख देंगे, 2.5 इसका स्क्वायर, और एच की जगह पर क्या रख देंगे, 6, 6 का स्क्वायर। तो एल स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा 2.5 का स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा 6.25, और 6 का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, 36। अब इन दोनों को प्लस कर लो तो ये 36 पॉइंट से पहले वाले में ऐड होता है क्योंकि ये पॉइंट से पहले का माना जाता है। तो 36 और 6 कितने हो गए, 42.25। इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर क्या चढ़ेगा, रूट। तो L इक्वल टू आ जाएगा अंडर रूट में 42.25। अब इसको करने के कई सारे तरीके हैं, लॉग डिवीजन से कर लो, चाहे तो प्राइम फैक्टराइजेशन से, क्योंकि ये क्या है, ये आपका परफेक्ट स्क्वायर है। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ 4225 अपॉन 100, भाई पॉइंट हटा दिया, अपॉन में 100 ले लिया हमने, तो ये 100 किसका होता है, 100 रूट के बाहर आ जाएगा, ये होता है 10 का। और 4225 किसका होता है, आप चाहो तो लॉन्ग डिवीजन से निकाल लेना, मैं आपको प्राइम फैक्टराइजेशन से करके दिखाता हूँ। तो 5 से ही कैंसिल कर लेते हैं, फाइव एट जा फोर्टी, टू बचा, टू और टू ट्वेंटी टू, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी और फिर फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। उसके बाद फिर 5 से करते हैं तो फाइव वन जा फाइव, थ्री बचा, थ्री और फोर थर्टी फोर, तो फाइव सिक्स जा थर्टी, और फिर कितना बचा फोर, फोर और फाइव फोर्टी फाइव, तो फाइव नाइन जा forty five. One sixty nine thirteen का स्क्वायर होता है तो 13 के टेबल में 13 बार आएगा और 13 फिर अपने टेबल में 1 बार आएगा। तो 4225 किसका हो जाएगा, एक 5 आ गया और एक 13 आ गया। आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, चलो मैं पूरा ही करके दिखाता हूँ कि रूट के अंदर हमने क्या लिख लिया, फाइव इंटू फाइव और थर्टीन इंटू थर्टीन, ठीक है। तो एक 5 बाहर आ जाएगा रूट में से, एक 13 बाहर आ जाएगा रूट में से और एक 10 बाहर आ जाएगा। थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, टेन से डिवाइड करेंगे तो एक से पहले पॉइंट मतलब कि 6.5 सेंटीमीटर। ये क्या आ गई, ये आ गई हमारे पास length of the, sorry slant height of the conical part. ये जो कोनिकल पार्ट है इसकी यहां से यहां तक ये क्या आ गई, स्लैंट हाइट आ गई।
ये वाली कितनी दे रखी थी हमें, ये थी सिक्स, ये यहाँ से यहाँ तक की कितनी थी, ये थी टू पॉइंट फाइव, और ये हमने यहाँ से यहाँ तक इसमें पाइथागोरस थ्योरम मानो या जैसे भी, ये जो फॉर्मूला है ये मैंने आपको बता रखा है जो कि पाइथागोरस थ्योरम से ही बना था। अब हमें निकालना है, जैसे हमने यहाँ पर निकाला था येलो कलर का, अब हम निकालते हैं ऑरेंज कलर का। तो आप यहाँ पर लिखोगे कि area of the rocket, area of the rocket to be painted, to be painted कौन सा रंग, ऑरेंज। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको कर्व्ड सरफेस एरिया लेना है कोन का, और साथ में area of the base of cone लेना है, कोन के जो बेस का एरिया वो भी लेना है। लेकिन पूरे के पूरे बेस पे आप कलर नहीं कर पाओगे, तो कौन से वाले एरिया पे आप कलर नहीं कर सकते वो उसमें से माइनस कर दो। हम नहीं कर सकते area of the top of cylinder, हम सिलेंडर के टॉप पर पेंट नहीं कर, मतलब सिलेंडर के टॉप के बराबर जो एरिया है उस पर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये इससे क्या होगा, ये जुड़ा हुआ होगा। समझ में आई ना बात, ये मैंने आपको कई बार बता दिया। अब बस सीधा सीधे फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो। कोन का कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है, पाई आर एल। कोन का क्या हो जाएगा, कोन का हो जाएगा आपका pi R square minus cylinder का क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. ठीक है, यहाँ पर हमने कोन की कौन सी मानी थी, कोन की हमने स्मॉल are से मान रखी है, और जो सिलेंडर है उसकी हमने कैपिटल आर से मान रखी थी, तो वो यहाँ पर पुट कर ली। तीनों में से हमारे पास क्या चीज कॉमन आ रही है वो कॉमन ले लेते हैं। तीनों में से आ रहा है पाई कॉमन, यहाँ पर क्या बचा, आर बचा, यहाँ एल बचा, यहाँ पर क्या बचा, यहाँ बचा आर स्क्वायर, और यहाँ पर बचा आर स्क्वायर. अब वैल्यू पुट कर लेते हैं, तो पाई की वैल्यू 3.14, यहाँ पर आर रखनी है आपको कोन की, तो कोन की रेडियस कितनी है 2.5, तो वो रख ली। लेंथ मतलब, अ, स्लैंट हाइट कितनी है कोन की, वो है 6.5, तो यहाँ पर रख लेते हैं मल्टीप्लिकेशन में 6.5। फिर यहाँ पर आर स्क्वायर है, मतलब कि जो कोन है उस कोन की रेडियस कितनी है वो है 2.5, तो 2.5 का स्क्वायर, तो यहाँ पर हमने रख दिया 2.5 का स्क्वायर। और यहाँ पर ये जो कैपिटल आर थी ये क्या थी, सिलेंडर की आर, तो सिलेंडर की रेडियस कितनी है 1.5, तो यहाँ पर हम रख लेते हैं 1.5 का स्क्वायर। अब तो बस कैलकुलेशन ही है, कैलकुलेशन कर लेते हैं और उसके बाद अपना आंसर आ जाएगा। अब ध्यान से देखो यहाँ पर तो पहले हम कर लेते हैं अब जो ब्रैकेट है उस ब्रैकेट को सॉल्व। तो ब्रैकेट के अंदर हमें क्या क्या दे रखा है, पहले 3.14 तो ब्रैकेट के बाहर है, इन दोनों की कर लेते हैं मल्टीप्लीकेशन। तो आपको 2.5 की 6.5 में क्या करनी है, मल्टीप्लाई। 5 फाइव जो 25 कैरी 2, 5 टू जो 10 और 2 कितना हो गया 12, फिर 6 फाइव जो 30 का 0 कैरी 3, 6 टू जो 12 और 3 15, यहाँ पर आ गया 5, ये 2, 5 और 1 6 और ये 1 एज इट इज आ गया। तो यहाँ पर 2 से पहले क्या आ जाएगा पॉइंट, तो आ गया 16.25 प्लस 2.5 का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा 6.25, 1.5 का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा 2.25। अब चाहो तो पहले माइनस कर लो, चाहो पहले इन दोनों को प्लस कर लो, आपकी मर्जी है। तो 3.14 पहले मैं इसमें से इसको माइनस कर देता हूं तो ये हो जाएगा 16.25, 6.25 में से 2.25 गए तो क्या बचे, बस 4 बचा। ठीक है, कर सकते हो ना माइनस, तो माइनस करके क्या आएगा 4.004 ही कहते हैं उसे। तो ये आ गया 3.14, ये पॉइंट से पहले का माना जाता है, इन दोनों को प्लस करेंगे तो ये आएगा 20.25। अब इन दोनों की कर लेता हूं मैं मल्टीप्लिकेशन, आप भी कर लो, और मल्टीप्लाई करके जो आएगा वो आ जाएगा जिस पर हमने कैसा रंग किया है, ऑरेंज। तो इनकी मल्टीप्लाई करके आया six three point five eight five centimetre square. ठीक है, ये इधर जो किया है ये रफ का है आपका, और बाकी का जितना भी है वो आपको फेयर में करना ही है। तो ये आ गया आपका ऑरेंज वाले का एरिया, और पीछे हमने बता दिया था ये कौन से का था, ये था यहाँ पर येलो वाले का एरिया। ये चीज़ ध्यान से समझ लेना कैसे कैसे मैंने आपको बताया है। ठीक है, तो इसके अंदर ये ध्यान रखना है, कर्व्ड सरफेस लेनी है सिलेंडर की, और जो नीचे वाला है ये भी लेना है। तो इसीलिए हमने यहाँ पर दोनों को क्या करा है, प्लस किया है। और फिर उसके बाद हमें बताया गया था कोन का, तो कोन में हमने क्या क्या लिया है, इसकी कर्व्ड सरफेस ली है, इसके बेस का एरिया लिया है। लेकिन बेस के एरिया में एक गड़बड़ क्या थी कि हम यहाँ पर जब ये कोन इसमें जुड़ जाएगा तो ये कोन जुड़ने के बाद इस जगह पर हम पेंट नहीं कर पाएंगे, जब ये ऐसे करके इसमें जुड़ जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर 3। और अगर इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना, और नेक्स्ट वीडियो में हम करते हैं इसका एग्जाम्पल नंबर 4।